हाई गाईज वेलकम बेक टो माई चैनल मेरा नाम प्रित तिवारी राज फिर से मैं आप लोगों के लिए एक बिड़फुल सा बन हेरस्टाइल लेकर आगी हूँ जो कि आप यह बैक्पीन की मदद से बना सकते हो यह देखो यह वाला जो बैक्पीन होता है इसकी मदद से बन दालूंगी प्रेंट से मैं कोई हैस्टाइल नहीं करें सिंपल सी पोनी बना रही हूँ और एक रबर बैंड लगा लेंगे यहां पर आपक्लिप भी लगा सकते हो तो यह जो क्लिप में ने लिया था उसी को लगा रहे हैं डारेक्ट क्लिप को इस तरीके से लगा लिया है थोड़ा सा स्पेस छोड़ते हुए इस तरीके से नीचे के तरफ लिप को इस तरीके से कर लेंगे और थोड़ा सा स्पेस छोड़ते हुए रबर बैंड लगाएंगे बालों को टू पार्स में रबर बैंड के नीचे के बालों को टू पार्स में डिवाइड करेंगे और इ निच्छे में आप चाहों तो क्लिप लगा दो या फिर रबर्ट बैंट भी यूच कर सकते हो तो मैं क्लिप लगा रही हूँ अब यह जो हेयर हैं इनको इस तरीके से निच्छे के तरफ पकड़ेंगे और एक बॉबी क्लिप की मदद से सिक्यूर कर लेंगे ताकि जो हेयर स्टाइल है वह अच्छा दिखें अपर डारेक्शन के हेयर को अच्छे से से करने के लिए क्यूंकि मेरे बाल छोटे हैं लंबे होंगे तो आपको इसकी जरुवत नहीं पड़ेगी तो मेरे चोटे हैं तो मैंने यू पीन्स लगाए हैं जिससे कि अच्छे से सिक्यूर हो जाए तो यह है वन बैक बैक्पीन की मदद से प्योड़ोफुल सा बन कैसा लग रहा है कमेंट बॉक में जरू बताएगा क्राउन एरिया के हैर को जरूर खीच लिजेगा और यह अर्ष को अच्छे से सिक्यूर कर दिजेगा फ्रेंट से कुछ इसतरी के का लुक आएगा अच्छा लगा ना पीछी से मैं अपनी स्टूडेंट से भी पूछ लिया क्यामरे में नहीं दिख रहा था तो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक में जरूर बदाएगा तो आज के लिए इतना ही छोटा फे वीडियो है तो ज़्यादा ज़्यादा से एक बैक पिन की मदद से हम लोग को काफी ज़्यादा इस्टायप की हैर की जरत होती है जो बहुत कम से कम एयर स्टाइलिं या फिर हैर पिन की मदद से हमारा है स्टायल बन जाए ज्यादा लोग इस तरी दिखिए आप लेकर आते रहती हूं पर मिलते हैं नेक्ट वीडियो के साब तब तक लचना खाया दखिये थेंक्स वर वा बाइ